दो फ्रेंड्स स्वागत आपका मनीवेशन चैनल पर तो सबसे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नीचे रेट कलर में आ रहा होगा सब्सक्राइब बटन मनीवेशन चैनल क्योंकि आगे भी इस तरह की जनकारी और बेस्ट फंड बेस्ट मिचुल फंड बेस टाइम ओफ इन्वेस्टमेंट जानने के लिए इस फंड को सब्सक्राइब करना सबसे ज़रूरी है तो शुरू करते हैं आज एक बेस्ट मल्टीकेप एंड प्यूर मल्टीकेप फंड को देखते हुए यह चलते हैं फंड पे फंड कर ना में पाराग पारिक लोंग टर्म की फंड डारेक्ट प्लान में ही इन्वेस्ट करना है आपको कि इसे वैली रिसेच ने फाइव इस्टाज दिया है तो आप समझ सकते हो यह फंड कुछ अच्छा ही होगा यह एक प्यूर मल्टीकेप फंड है अगर अगर आप इस गिरते मार्केट का फायदा उठाना चाहते हैं तो इस फंड बल्लाम समय सब्सक्राइप शुरू कर सकते हैं बेजी जक आई देखते हैं इसके बैसिक इनफ्रमेशन के बारे में फंड हाउस है पराग पारिक में चुल फंड लॉंच टेट है इस फंड को एक बहतर अगा रिटन का अशक्ता है इसको कि इसका बैंचमार्क निफ्टी फाइब अन्टियर रही है कि इसको मीटर मोडरेटली हाई है रिसेट साइट साइट इसका बहुत ही चोटा है और चाहल को ऐसेट सब्सक्राइब ध्युक्राइब ऊती हुट हो जोड़ा नहीं होती है इसका expense ratio 1.14 है जो कि कम expense ratio माना रहा सकता है risk rate low है जो कि इस और भी बहतर और बहुत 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 बढ़ाने में सायता करती है अब इसमें minimum investment 1000 रुपे कर सकते हैं लमसम भी 1000 रुपे कर सकते हैं कि आई दिखते हैं इस फंड कर रिस्क कि इस टेंडर डिवीशन से दिखाता है रिस्क तो फंड का इस टेंडर डिवीशन है 15.09 और कैटेगरी का है सब्सक्राइब कर सकते हैं एक अच्छा फंड है कि इसका बीटा भी देखते हैं यह फंड का बीटा है 0.72 और कैटेगरी का बीटा है यह रिटान के मामले में तो नमबर उपिस टॉक्स लिखते हैं इसमें 20 इसके फंड में जन लिया है जो कि कौंसेंट्रेटेड एंड वैल्यूबल इस टॉक्स के लिए जाना जाता है और सबसे बहतर और सबसे अलग इस फंड को बनाने में इसका फोरन एक्सपोजर है क्यो इन्वेस्ट करता है जो कि एक फंड के साथ दोनों इंडियन और फोर्म स्टोक्समार्कलीर आफ्ट करिया जिसने इसके स्टोक्स कुछ सबसे परले HDFC bank है जिसका percentage योप से 9.63 बंजार्ज होड़िंग 9.46 अलफ़ाबर्टिक जो कि फॉर इन श्टोक है 8.92 है एक्सपोजर एमजन एमजन तो एक बहुत यह ची कंपनी है इसके बाद इंटर से भी लोग जानते हैं इसका एक्सपोजर 6.71 है आईसे से बैंक एक्सिस बैंक फेस्बॉक फेस्बॉक तो दोस्तो आज के डिटन हरेक फॉन में इस्टॉल लोटा है इस कंपनी में भी इस के फॉन मेने इंवेस्ट कर रखाया 4.70 परसेंट होल्डिंग से एंफेसिस बाल किस्ना इंडस्ट्री टायर कंप एक सब्सक्राइब एक स्टॉफ आप देख सकते हो दोस्तों बहुती कंसेंट्रेटेटेड एंड बेस्ट इस्टॉप्स को चुना है इनके फान में जिबना है डॉक्टर एटी लैंब लूपिन के डिला हैल्थ केर सेंटल इस वोस्ट्री इपका लिबरेटरी टार्टाइस इस ती आइसी आडे सन फर्मस्टी कर इस्टेड बेंक ऑफ इंडियर तो आपने देखा इसमें कितने बहतर स्टॉक्स को चुना है इंके फंड में जो कि इस फंड को और भी बहतर और और भी ज्यादा कि रिटन डेलीवर करने में सायता करती है तो आज देखते हैं कि फंड मैंजर ने कौन-कौन है पहले तो है राज जीब ठाकर जो कि एक तीरा माई दो है तीरा से इनको लगतार मैंज कर आ रहे हैं और बहुत ही बहतर मैंज कर रहे हैं दूसरे है राज मेंजता सिंस 27 जनौ पर इस फंड कर दो दोस्तों यह था एक बैस और मैंट के फंड जिसमें कि आप बेजी जाख इस गिलते मार्केट में इनवेस्ट कर सकते हैं क्यूंकि इनवेस्ट करना ही यह कैसा उपाया है जिससे आप इसे सबना सकते हैं तो सबसे जरूरी है पैसे से पैसा बनाना आपका अपनी कमाया हुए पैसे मेहनत से कमाया हुए पैसे से पैसा बनाना चाहते हैं तो आप मिच्व फंड का साहता ले सकते हैं तो दोस्तों आप इनके अगर इस फंड में इन्वेस्ट करने के लिए उत्सूख हैं तो आप इ लोग टर्म टेपन जोन सकते हैं या फिर अप ग्रोव एप या फिर आप अधर को इन प्लेटफॉंग केंस या फिर कहीं भी आप जाके इसे ऑफ लाइन या ओनलाइन रेइस्टर कर सकते हैं सब्सक्राइब कि अधर आज के लिए इतना ही और आप इस फंड को सब्सक्राइब कर दी जागे भी इससे जनकारी और महत्पुन फंड के बारे में जानने के लिए